हेलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टो मैं चैनल और आज मैं आपके साथ सेयर करने वाली हूँ मैंगो हल्वा यानि की आम का हल्वा बनाने का तरीका और अगर आप रेगुलर सूजी के हल्वे या फिर बेसन के हल्वे से बोर हो गए हो तो आप एक बार इस हल्वी को जरूर जिनको मैं अच्छे से छील लिया है और इन में से दो आम को मैं रफली चोप कर लूँगी क्योंकि हमें इसको पीस कर मैंगो पल्प करना है और एक आम को हम बारीक पीसिस में कट करेंगे और हल्वे के लिए हमें अच्छा मीठा आम लेना है जिससे की हल्वे का टेस्ट भी बहुती अच्छा आएगा और साती में हलवा देखने में भी अच्छा लगता है तो आप देख सकते हो मैंने दो आम को रपली चोप कर लिया है और अब इसको एक ब्लेंडिंग जार में डालकर हम अच्छे से ब्लाइंड कर लेंगे लेकिन इसको ब्लाइंड करने के लिए हमें दूद या फिर पानी का यूज नहीं करना है तो हमारा मैंगो पल्प तयार है और तीसरे आम को मैं बारीक पीसिज में कट कर लूँगी जिसको कि हम ऐसे ही हल्वे में यूज करने वाले हैं तो हमारा मैंगो पल्प और मैंगो का चुटे चुटे पीस है यानि कि मैंगो चंक्स है दोनों तयार है तो थोड़ी देर के लिए इसको हम साइड में रख देंगे और हल्वा बनाने के लिए एक कड़ाई मे मैं एड करूँगी एक कप सूजी और मैंगो हल्वे के लिए आपके पास पारिक वाली या मोठे वाली जो भी सूजी एवलेबल हो घर पर आप उसका यूज कर सकते हैं और अब इस सूजी को लगातार चलाते हुए मैं दो से तीन मिनट तक भून लूँगी और उसके बाद अब हम इसे लगातार चलाते हुए तब तक भूनेंगे जब तक कि अच्छी सूनैरी कलर की ना हो जाए लेकिन सूजी को भूनते वे धे हन रखना है कि गैस का फ्लेम लोटू मीडियम या फिर मीडियम रखना है और अगर हम इसको हाइए फेलें पर बूनेंगे तो फिर उ और चीनी को आप एपने टेस्क के आकोरिंग थोड़ा सा कम या ज़ाधा भी कर सकते हो और चीनी डालकर मैं पहले सूझी के साथ अच्छे से मिक्स कर लूंगी और उसके पानी का यूज किया है लेकिन अगर आपको हलवा थोड़ा सा पतला पसंद है तो आप पानी की मात्रा भी थोड़ी सी बढ़ा सकते हो और पानी डालने के बाद भी हमें हलवे को बहुत ही अच्छे से पकाना है तो मैंने गैस का फ्लेम अभी भी लोटू मीडियम रखा है और लोटू मीडियम फ्लेम पर मैंने हलवे को अच्छे से पका लिया है करीब चार से पाच मिनट और उसके बाद मैंने इसमें बचा बारी कटे हुए मैंगो यानि की मैंगो चंक्स और साथी में मैं एड करूंगी थोड़े से ड्राइफ रूट्स आपको जो भी ड्राइफ रूट्स